हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं दोस्त? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई करेंगे दोस्त। दोस्त मैं जो है question bank का सेशन चला रहा हूं। जो भी नए दोस्त हैं जो अभी तक मेरे वीडियो को नहीं देखे हैं, इस सेशन को नहीं देखे हैं, जो एग्ज़ाम 2023 के लिए मैं question bank का सेशन चला रहा हूँ, जो भी नए स्टूडेंट हैं जो question bank अगर अच्छा स्कोर लाना चाहते हैं तो question bank पर उसको कमांड होना चाहिए दोस्त, ठीक है। तो कमांड करने के लिए आपको क्या करना होगा कि जो भी मैं सॉल्यूशन करा रहा हूँ उसको देखना होगा ध्यान से और उसको नोट्स में बनाना होगा, बार-बार रिवीजन करना होगा ताकि आपका स्कोर अच्छा हो सके, ठीक है दोस्त। तो दोस्त मैंने question bank का 2009 का class 12 physics का मैंने चार क्वेश्चन करा दिए है, पांचवा क्वेश्चन आज कराने वाला हूँ, तो ध्यानपूर्वक देखिए बोर्ड पे। क्वेश्चन क्या है, किसी भवन के शीर्ष पर लगे संप्रेषण एंटीना की ऊंचाई चौंसठ मीटर है तथा ग्राही एंटीना की ऊंचाई इक्यासी मीटर है। दिष्ट प्रणाली में स्वीकार्य संप्रेषण हेतु दोनों एंटीना के बीच की महत्तम दूरी बतलाई। तो एक एंटीना है जो भवन पर लगा हुआ है, एक ग्राही एंटीना है, दोनों की जो ऊंचाई है अलग-अलग है, एक का चौंसठ मीटर है, एक का इक्यासी मीटर है। तो बोल रहा है कि दोनों के बीच की जो महत्तम दूरी होगी वो क्या होगी, ठीक है। जबकि पृथ्वी की त्रिज्या दे दिया है कितना, चौंसठ सौ किलोमीटर। तो बताइए ये मीटर में दिया है वैल्यू, ये भी मीटर में दिया है, तो मैं इसको भी क्या करूँगा, मीटर में बदल लूँगा। तो इसको मीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे दोस्त, इसमें टेन टू पावर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या होगा, मीटर में बदल जाएगा। ओके, इसका मतलब क्या, एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, एक हज़ार मीटर होता है, होता है। तो इसलिए हम टेन टू पावर थ्री का मतलब हुआ एक हज़ार मीटर, ठीक है। इसमें मल्टीप्लाई कर दिए। तो इसका सॉल्यूशन हम करेंगे दोस्त, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा इसका सॉल्यूशन। जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं जुड़े हैं मेरे इस चैनल से, जुड़ जाइए ताकि मैं सारा question bank का सॉल्यूशन कराऊं, ताकि आपको समझ में आ सके और आपका स्कोर अच्छा हो सके, ठीक है दोस्त। चलिए, तो हमको क्या निकालना है, मैक्सिमम, मैक्सिमम दूरी निकालना है। तो मैक्सिमम डिस्टेंस हमको निकालना है। तो मैक्सिमम डिस्टेंस बराबर क्या होता है, मैक्सिमम डिस्टेंस, मैक्सिमम डिस्टेंस हम निकालेंगे। मैक्सिमम डिस्टेंस निकालने के लिए क्या होता है, तो देखिए एंटीना की दूरी निकालने के लिए मैंने थ्योरी क्लास में पढ़ाया हुआ है कि डी बराबर क्या होता है, root under two R H होता है। तो उसी फार्मूला का इस्तेमाल करके मैं ये निकालने वाला हूँ। तो क्या होगा, मैक्सिमम डिस्टेंस बराबर क्या होता है, root under two R H. अब आप प्लस, देखिए मैक्सिमम दूरी निकालना है तो दोनों की दूरी कैसे निकालेंगे, तो जोड़कर, तो बीच में क्या करना है, प्लस देना है टू आर एच टू। ये हुआ क्या, पहले जो ऊपर भवन पर लगा हुआ उस एंटीना की, की दूरी हो गया, और ग्राही एंटीना की दूरी हो गया, दोनों को जोड़ेंगे तभी निकलेगा हमारा टोटल, ठीक है। तो क्या होगा, चलिए ये हो गया क्या, आर क्या मतलब पृथ्वी की त्रिज्या हो गया, एच वन मतलब क्या हुआ, ए, किसी भवन के शीर्ष पर लगे एंटीना की ऊंचाई हो गया। आ, ये भी क्या हो गया, आर मतलब पृथ्वी की त्रिज्या, एच टू मतलब ग्राही एंटीना की दूरी हो गया, ऊंचाई हो गया, उस हाइट में एच मतलब क्या होता है, हाइट होता है। तो बस आपको यहाँ वैल्यू पुट करना है, टू गुने चौंसठ सौ और गुने टेन टू पावर थ्री, ठीक है, आगुने कितना हुआ, चौंसठ हुआ, ठीक है ना, चौंसठ यहाँ एच वन की जगह क्या हुआ चौंसठ, आप प्लस रूट अंडर क्या हो गया टू गुने चौंसठ सौ गुने टेन टू पावर थ्री और गुने कितना होता है इक्यासी। चलिए अब यहाँ देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा, ये अस्सी का दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो चौंसठ आएगा, तो यहाँ से अस्सी निकल गया, ठीक है, गुने ये दस के पावर थ्री है तो इसमें से दो है तो एक निकलेगा तो दस के पावर अंदर थ्री बचेगा। देखिए सॉरी यहाँ देखेंगे तो यहाँ अगर गौर कीजिए तो अस्सी का हुआ तो अस्सी निकल गया बाहर, यहाँ दस के पावर टू दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार बाहर निकलेगा, एक अंदर बच जाएगा, यहाँ से चौंसठ एक क्या होगा आठ बाहर, बाहर निकल आएगा, एक अंदर होगा तो अंदर क्या बचेगा दो, आ यहाँ का दस, तो दस दूना क्या होता है बीस, यहाँ पे क्या होगा बीस प्लस यहाँ देखिए यहाँ क्या निकलेगा आठ सौ मतलब अस्सी आ गुने यहाँ से दस निकलेगा, ठीक है ना, अस्सी गुने दस, अस्सी आ गुने क्या निकलेगा दस, आ यहाँ से क्या निकलेगा नौ गुने क्या हुआ नौ, नौ नौ इक्यासी हो गया, आई इंटू क्या हो गया रूट अंडर टू, आ यहाँ का दस, तो दस गुना क्या हुआ बीस, तो यहाँ डायरेक्ट मैं बीस लिख दे रहा हूँ। चलिए हो गया दोस्त, तो ये कितना हुआ, ये हो गया आठ सौ, आठ सौ आ गुने कितना हुआ आठ, आई कितना हुआ चार पचे बीस, यानी कितना हुआ गुने दो रूट फाइव हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ देखिए प्लस ये कितना आठ सौ गुने कितना हुआ नौ, ठीक है, आठ सौ गुने नौ आया गुने कितना हुआ ये दस, चार पचे बीस यानी दो रूट फाइव हो गया, ठीक है। तो यहाँ आप कर सकते हैं ऐसे, यहाँ भी दो कॉमन है, यहाँ भी दो कॉमन है, तो इस इतना पार्ट तो आप कॉमन कर सकते हैं दोनों में, ठीक है। चलिए तो इतना पार्ट कॉमन कीजिए तो क्या होगा, इसमें से इतना पार्ट कॉमन कर लेते हैं तो क्या होगा बीस हो गया, ठीक है ना। चलिए इतना कॉमन कर सकते हैं तो क्या होगा, अ, थोड़ा ध्यान से देखिए, इसमें का इस ये वाला पार्ट देखिए, ए वाला पार्ट, ए ए वाला, और क्या और क्या आपको दिख रहा है, ए वाला, ए वाला पार्ट कॉमन करेंगे तो 800 कॉमन ले लेते हैं, 800 आ इंटू क्या होता है दो रूट फाइव, जब हम कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा आठ, यहाँ से अगर कॉमन ले लिए इतना तो अंदर क्या होगा नौ, ठीक है।
काले न तोरा से कहम।
तो कितना हुआ आठ सौ गुने दो रूट फाइव आ गुने नौ आठ सत्रह हुआ, तो सत्रह दूना कितना हुआ चौंतीस, सत्रह दूना चौंतीस और गुने क्या हुआ आठ सौ और गुने क्या हुआ रूट फाइव, ठीक है। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे आठ सौ में चौंतीस से, चौंतीस गुने आठ, आठ चौंतीस अट्ठे दो सौ बहत्तर होना चाहिए। देखिए आठ चौके बत्तीस के दो हाथ लगल तीन, ठीक है, हाथ लगा कितना तीन, आ आठ तीन का चौबीस आ तीन सत्ताईस, चौबीस तीन क्या होता है सत्ताईस, दो सौ बहत्तर हुआ, तो दो सौ बहत्तर आ दो जीरो है तो दो जीरो आ गुने क्या होता है रूट फाइव, ठीक है। अब थोड़ा यहाँ देखते हैं दोस्त कितना हुआ, दो सौ बहत्तर सौ गुने <clears throat> रूट फाइव का जो होता है वैल्यू कितना होता है, रूट फाइव का होता है two point two three six, two point two three six जो होता है रूट क्या होता है फाइव का वैल्यू होता है। तो हम इसको रख के देखते हैं क्या होता है। तो ये मीटर में वैल्यू है दोस्त, ठीक है, क्या है मीटर में है, क्या है मीटर में। तो आप देखिए क्या करेंगे इसमें, इसमें मल्टीप्लाई करते हैं कितना से, तो यहाँ से हम अगर निकालना चाहें सौ हो गया, कितना एक हज़ार हो गया, दशमलव हटेगा तो एक हज़ार हो जाएगा नीचे। आ इसको हम किलोमीटर में बदलना चाहें तो क्या करेंगे, अगर किलोमीटर में बदलना चाहे तो कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, तो मीटर को एक मीटर में देखिए एक हज़ार किलो, जैसे हम जानते हैं कि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है, एक दस के पावर थ्री ऊपर जाएगा तो चलिए ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, हम्म, इतना होता है, ठीक है ना। चलिए एक हज़ार से हम क्या करें भाग कर देंगे, दशमलव मत हटाइए, इसी तरह रहने दीजिए। एक हज़ार से जब हम भाग करेंगे तो ये क्या होगा, जैसे मान लेते हैं हम जानते हैं कि एक किलोमीटर में हम लोग क्या जानते हैं, एक किलोमीटर में जो होता है एक हज़ार मीटर होता है, एक हज़ार मीटर होता है। तो एक मीटर का वैल्यू निकालेंगे तो किलोमीटर में अगर हम क्या करते हैं, देखिए एक हज़ार मीटर होता है, एक हज़ार मीटर, अगर एक मीटर का वैल्यू निकालना चाहे, अगर मीटर को किलोमीटर में बदलना चाहे तो क्या करेंगे हम, तो हम यहाँ से तो मीटर का वैल्यू निकाल लिए हैं कितना, इतना। तो हम इसको किलोमीटर में चेंज करना चाहें तो क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहले रुक जाइए, थोड़ा देखते हैं इसको। कैलकुलेशन पार्ट है, थोड़ा ध्यान से आपको करना होगा ताकि गलती ना हो, ठीक है दोस्त। तो पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं यहाँ, ठीक है। पहले इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, दशमलव तीन, पहले मल्टीप्लाई कीजिए उसके बाद देखा जाएगा। तो मल्टीप्लाई कीजिए, कितना, दो सौ बहत्तर, पहले वो देखिए दो सौ छत्तीस है, बाईस छत्तीस, इसमें क्या करते हैं दो सौ बहत्तर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, दो सौ बहत्तर से, ठीक है। बाद में दो जीरो बैठा देंगे और तीन अंक के बाद दशमलव बैठा देंगे, ठीक है। तो आई कितना हुआ, आठ दूना दो छक बारह के क्या हुआ, दो हो गया, हाथ में एक, दो तीन छः एक सात हो गया, और दो दूना कितना हुआ चार, और दो दूना कितना हुआ चार, दो छक बारह के दो, सॉरी यहाँ देखिए सात छक बयालीस के कितना हुआ दो, हाथ लगा चार, कितना लगा चार, आ सात तिरका इक्कीस, चार पच्चीस के पाँच, हाथ लगे दो, आ सात दूना चौदह, आ दो सोलह का छः हाथ में कितना एक, आ सात दो चौदह एक पंद्रह हो गया। फिर यहाँ चलिए दो दो सात चार चार हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं दो का दो हो गया, एक सात दो नौ हो गया, ए पाँच चार पाँच चार नौ दो ग्यारह के एक हाथ लगा एक, आ छः चार दस सात सत्रह एक अठारह के आठ हाथ लगा एक, पाँच चार नौ एक दस के जीरो हाथ लगा एक, पाँच एक छः। अब क्या करेंगे साठ आठ कितना आया, साठ इक्यासी बानवे इतना आया, ठीक है दोस्त। अब दशमलव कितना अंक के बाद देंगे, तीन अंक के बाद, तो दशमलव तीन अंक के बाद देंगे तो कितना होगा, हाँ ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, आज दो जीरो बैठाएंगे दो जीरो, ठीक है। तो ये हमारा मीटर में वैल्यू आया, कितना आया है, मीटर में आया है, ठीक है। तो हमको इसको क्या करना है दोस्त, किलोमीटर में चेंज करना है। किसको, किलोमीटर, मीटर से किलोमीटर में जब हम चेंज करेंगे तो एक हज़ार से क्या करेंगे दोस्त, भाग करेंगे, ठीक है, किससे, एक हज़ार से, ठीक है। आ दशमलव तो यहाँ होगा, दशमलव तीन अंक के बाद यहाँ लगेगा, ठीक है ना। चलिए तो हम क्या करेंगे, एक हज़ार से भाग कर देंगे, ठीक है। तो ये दशमलव जो है तीन अंक के बाद तो लगेगा ही, ये मीटर में वैल्यू आया हमारा, ठीक है। अब इसको हम किलोमीटर में चेंज करेंगे तो एक हज़ार से भाग करेंगे तो दशमलव जो यहाँ है तीन अंक और उठकर आगे चलाएगा, एक इसका मतलब क्या है, दशमलव कहाँ लगेगा, साठ दशमलव इक्यासी नौ टू, ठीक है ना। इसके बाद जीरो का कोई वैल्यू नहीं होता है। तो इतना हमारा क्या आ गया, किलोमीटर में आ गया। तो आप बताइए कि ये लगभग लगभग की बात की जाए, साठ पॉइंट इक्यासी बानवे जो है ये लगभग लगभग इकसठ के बराबर है कि नहीं है, इकसठ किलोमीटर। तो ये हमारा अप्रॉक्स, अप्रॉक्स में वैल्यू आ गया हमारा, अप्रॉक्स में ये हमारा क्या हुआ, वैल्यू आ गया, ठीक है। लगभग में यही हमारा क्या हुआ, आंसर होगा दोस्त, ठीक है।
तो दो भी स्टूडेंट नहीं समझे हैं, मैं फिर कोशिश करता हूँ समझाने की, ठीक है दोस्त। क्वेश्चन था कि दो एंटीना है, एक छत के भवन पर है, एक ग्राही एंटीना है, दोनों का डिस्टेंस मतलब ऊंचाई दे दिया था, एक का दिया चौंसठ मीटर, एक का दिया था इक्यासी मीटर, ठीक है। और दोनों के बीच का मैक्सिमम दूरी हमको निकालना था, ठीक है। और पृथ्वी की त्रिज्या हमको दिया था किलोमीटर में, तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इसको अ, मीटर में बदल लिया टेन टू पावर थ्री से मल्टीप्लाई करके। तो पहला एंटीना के लिए तो मैक्सिमम डिस्टेंस पहला एंटीना के लिए two into root under two into R H one, दूसरे के लिए two into R H two, दोनों को जोड़ दिया तो हमारा कुल दूरी निकल जाएगा। बस वैल्यू मैंने टू के जगह पर टू रखा, ये आपका आर पृथ्वी की त्रिज्या दिया है चौंसठ सौ आगुने टेन टू पावर थ्री आगुने चौंसठ, हाँ प्लस इसको मैं उसी तरह किया दो गुने चौंसठ सौ आगुने दस के पावर थ्री आगुने इक्यासी। बस मैंने क्या किया, यहाँ से अस्सी निकाल दिया, इसमें से दस निकाल दिया, दस अंदर बच गया, इसमें से आठ निकाल दिया तो दो और दस अंदर बच गया है तो बीस हो गया। यहाँ से मैंने क्या किया कि आठ सौ और यहाँ देखिए दो रूट फाइव फाइव ये कॉमन दिख रहा है तो मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया दोनों में से, इसमें से भी इसमें से भी, तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ का आठ अंदर बच गया, आप प्लस प्लस है तो प्लस नौ अंदर, तो मैंने यहाँ से मल्टीप्लाई किया तो आठ सौ गुने दो गुने सत्रह किया तो कितना आया दो सौ बहत्तर, और रूट क्या हुआ फाइव, और रूट फाइव का मैंने वैल्यू रखा है यहाँ पे, रूट फाइव का मान कितना होता है, रूट फाइव बराबर क्या होता है दो रूट सॉरी दो पॉइंट टू थ्री सिक्स होता है, ठीक है, वो ध्यान रखना। तो मैंने यहाँ रखा, फिर इसको मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तो इतना साठ इक्यासी बान इक्यासी नौ point two zero zero metre में आया था। इसको मैंने किलोमीटर में बदला तो किलोमीटर में बदला तो ये क्या हो गया हमारा एक हज़ार से मैंने भाग कर दिया, ये हमारा यहाँ तक मीटर में आया था, तो एक हज़ार से मैंने क्या किया भाग किया तो साठ पॉइंट इक्यासी बानवे किलोमीटर आया। ये हमारा इसका लगभग वैल्यू क्या होगा, ये साठ पॉइंट इक्यासी बानवे जो है लगभग कितना के बराबर है, लगभग में इक्यासी किलोमीटर के अप्रॉक्स है, ठीक है।
देख
चलिए तो ये हमारा क्वेश्चन क्या हुआ समाप्त हुआ। जो कौन पाँचवा नंबर क्वेश्चन, जो भी स्टूडेंट नए हैं, जो भी स्टूडेंट को समझ में नहीं आया है बोलिएगा दोस्त, कमेंट कीजिएगा, ठीक है दोस्त। चलिए अब सिक्स नंबर क्वेश्चन मैं समझाने जा रहा हूँ।
देख
देखिए क्वेश्चन क्या है कि एक विद्यार्थी भूल से वोल्ट मीटर को परिपथ में, मतलब क्या किया, वोल्ट मीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में तथा ए मीटर को क्या किया समानांतर क्रम में जोड़ देता है, तो इसका परिमाण क्या होगा, ठीक है।
दे एगो कापी दे। तीस के लस निकाल लेबे। तो रुक ना लस तो बन तीस के लस हमर निकले दू दू एकम दू पाँच दूना दस ओकरा बाद पंद्रह कथी से
तो हम लोग शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, टेंथ क्लास में भी पढ़े थे कि ए मीटर को सदैव श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर को
पंद्रह का तीन पाँच
तीन पचे पंद्रह
सदैव समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है। ये ऑब्जेक्टिव पूछा भी है दोस्त कि ए मीटर को क्या किया जाता है श्रेणी क्रम में, वोल्ट मीटर को समानांतर क्रम में।
तो अब ई पाँच एकम पाँच तो है अब एकर लस हो लस तीस के लस दू गुने तीन गुने पाँच गुने तीन न हो तो दू गुने तीन गुने
लेकिन जब इसको उल्टा जोड़ देते हैं, यानी वोल्ट मीटर को हम श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं और ए मीटर को क्या करते हैं समानांतर क्रम में जोड़ देते हैं, तो क्या होती है, जो भी युक्ति परिपथ में लगी होती है वो जल कर क्या होती है, नष्ट हो जाती है, ठीक है दोस्त। तो उसी चीज़ को मैं यहाँ बताया है कि वोल्ट मीटर को परिपथ में श्रेणी क्रम में तथा ए मीटर को समानांतर
तीन के नीचे तीन
छत्तीस
क्रम में जोड़ देने से युक्ति क्या होती है, जल सकती है। सिंपल दो नंबर का क्वेश्चन था, ये कंप्लीट हो गया।
छत्तीस संग लिख हाँ
तो सात नंबर जो क्वेश्चन है कि संचायक सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्यों कम होता है?
दू एकम दू हासिल एक।
तो संचायक सेल का जो आंतरिक प्रतिरोध होता है कम क्यों होता है, प्रश्न हो गया।
आठ दूना सोलह फिर दू से दू दूना चार दू तीन छः दू पंचा दू दूना दस दू अट्ठा सोलह
तो आपको ध्यान रखना है कि संचायक सेल का आंतरिक प्रतिरोध कम होता है जिससे सेल द्वारा उच्च धारा प्रवाहित हो सके।
हाँ
यानी संचायक सेल का आंतरिक प्रतिरोध कम इसलिए होता है क्योंकि जो
फिर दू चार दू तीन छः दू चौका आठ।
दू नवा अठारह
सेल है उसे उच्च धारा आसानी से प्राप्त हो सके।
दू नवा
ठीक है दोस्त, इसीलिए तो एक क्वेश्चन था, सेवन तक मैंने कराया है दोस्त।
हाँ दू नवा
जो भी स्टूडेंट नए हैं जिनको समझ में नहीं आया है आया है वो बोलिएगा दोस्त, कमेंट कीजिएगा, मैं फिर कोशिश करूँगा समझाने की।
से छब्बीस तो दू दू एकम दू आ हासिल एक आठ दूना सोलह दू नवा अठारह फिर एक
ठीक है दोस्त, तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपको क्या होगा, अच्छा लग रहा होगा।
हो गए तो दू गुने दू तीन गुने तीन
तो जो भी स्टूडेंट स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
दू तीन गुने तीन
ठीक है दोस्त, तो आज का क्लास यहीं पे
पापा कहत रहन त हियां तीन तीन आवत रहलन।
दू गुना अब चौवन के तो चौवन कथी से दू से कटी दू दू गुना चार अब हमें आई तीन तो क हो गए
ख़त्म करते हैं। इससे पहले मैं जाऊं, मैं आपको कह देना चाहता हूं कि मात्र दोस्त जो है अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है। जो भी स्टूडेंट नहीं अच्छे से पढ़ेंगे उनका मार्क्स नहीं आएगा, बाद में पछताना पड़ेगा दोस्त।
तो दू छः
इसलिए आप सभी मन लगाकर पढ़ें और अपना नाम रोशन
हाँ चौदह लिख
दू सते चौदह।
करें, साथ साथ अपने माता पिता का नाम रोशन करें। ठीक है दोस्त, और साथ में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मेरे भी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें सभी जगह।
सत्ताईस कम आठ में दो सौ कटी न जौना के इकाई स्थान पर जीरो होके दू होके चार होके छः।
ठीक है दोस्त, जय हिंद।